Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा चैप्टर रहेगा लोक संगीत। तो देखिए, लोक संगीत का जो चैप्टर है वो अपने आप में ही बहुत बड़ा चैप्टर है, क्योंकि इसके अंतर्गत हम लोक गीतों की बात करते हैं, जहां हम जन सामान्य के लोकगीत पढ़ेंगे, व्यावसायिक जातियों के लोकगीत पढ़ेंगे और गीत पढ़ेंगे तो उसके बाद हम कुछ वाद्य यंत्रों का प्रयोग करते हैं, तो लोक वाद्य यंत्र जो है वह भी हम इसी के अंतर्गत पढ़ेंगे। कुछ संगीत संस्थान हैं, संगीत घराने हैं, वो भी हम इसी चैप्टर के अंतर्गत पढ़ेंगे। ठीक है, तो आप ये चीज ध्यान में रखिएगा। तो कुछ जो हैं जनजातियां हैं, जातियां जो हैं, यहाँ पर नाम आएंगे। तो जैसे ही लोक संगीत का चैप्टर खत्म होता है तो वो अलग से मैं आप लोगों को चैप्टर करवा दूंगी। ठीक है, राजस्थान में जो भी जनजातियां हैं, क्योंकि कई बार जो है नाम आएगा और जो नए बच्चे हैं वो नहीं जानते हैं कि ये जनजाति जो है कहाँ से बिलोंग करती है, किस तरीके के वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया जाता है, कैसे गीत जो है ये लोग गाते हैं। और ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि जो जन सामान्य और व्यावसायिक जातियां जो हैं, ये इन दोनों में जो है अंतर, ये सभी कुछ जो है वो हम पढ़ेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैं आप लोगों को बिल्कुल साधारण शब्दों में बताऊंगी कि लोक संगीत क्या होते हैं। तो लोगों को प्रसन्न करने या अपनी मन की भावनाओं को प्रदर्शित करने के लिए जो भी राग जो है वह गाया जाता है, राग जो है वो अल्पाया जाता है, उसे कहते हैं लोकगीत। ठीक है, जो कि लोक जीवन का इतिहास हो गया, सामाजिक नैतिक आदर्श हो गए, लोक संगीत में ही संरक्षित होते हैं। तो यहाँ पर लोक संगीत का अर्थ जो है वह कई लोग केवल लोकगीत से लगाते हैं, लेकिन लोकगीत के अलावा जो है नृत्य है, इसके अलावा नाटक हैं, वाद्य यंत्र हैं, संगीत घराने हैं, सभी कुछ जो है इसके अंतर्गत आता है। तो दो चीजें होती हैं, एक होता है लोक संगीत, तो दूसरा होता है शास्त्रीय संगीत। तो यदि हम इनमें अंतर देखें तो हमें ये पता लगता है कि लोकगीत जो कि आम जन के द्वारा गाए जा रहे हैं, यानी लोकगीत जो है वह तो जनता की क्या है, एक भाषा है। वहीं पर जो हम बात करें यदि शास्त्रीय संगीत की, तो शास्त्रीय संगीत तो स्वर प्रधान होता है, उसमें जो भी लय ताल है उन पर विशेष ध्यान दिया जाता है। लेकिन लोक संगीत में कोई भी रूल नहीं होता है, कोई भी नियम नहीं होता है, ये तो केवल एक शब्द प्रधान होता है लोक संगीत, और व्यक्ति जो है वो बहुत ही सरल सहज रूप से इसे अपने शब्दों में व्यक्त करता है। ठीक है, तो ये चीज आपको समझ में आई होगी। महात्मा गांधी की एक कोटेशन है, एक उन्होंने कहा था कि लोकगीत जनता की भाषा है और संस्कृति की क्या है, पहरेदार है। ठीक है, लोकगीत क्या है, जनता की भाषा है और लोकगीत हमारी संस्कृति की पहरेदार है। तो इसी चीज से जो है वो स्पष्ट होता है कि हमारी संस्कृति जो है वह लोकगीतों के माध्यम से लोगों द्वारा दिखाई जाती है। ये सभी कुछ लोक संगीत के अंतर्गत आ जाएगा। यदि हम राजस्थान के लोक संगीत को देखें तो हम इसे तीन भागों में बांट सकते हैं। एक तो वो लोक संगीत हो गए जो कि जन सामान्य द्वारा विभिन्न अवसरों पर गाए जाते हैं, जैसे कि कोई सामाजिक पारिवारिक अवसर हो गया, मौसम हो गया, विवाह हो गए, संस्कार हो गए, या कोई भी तीज त्योहार हो गया, देवी देवता, विधि विधान, कर्म कांड, ये सभी हो गए, तब गाए जाते हैं। दूसरे तरीके के वो होते हैं जो कि सामंतशाही के प्रभाव से जिनका विकास हुआ, ठीक है, क्योंकि कई जो जातियां थी वो अपने आश्रयदाता राजा हैं, महाराजा हैं, जागीरदार हैं, तो वहां पर जाकर जो है गीत गाते थे। बाद में उनको व्यावसायिक रूप जो है वह दिया भी गया। तीसरे तरीके के जो संगीत हैं वो आएंगे जिनमें जो क्षेत्रीय भावना है, क्षेत्रीय प्रभाव जो है वो दिखाई देता है। तो यहाँ पर मेरी बात जो है वो आप लोगों को समझ में आई होगी, ठीक है। तो इतना तो आपको यहाँ पता चल गया कि लोक संगीत है और शास्त्रीय संगीत, इनमें दोनों में बहुत अंतर है। लोक संगीत जो है उसमें कोई भी नियम कायदे कानून नहीं होते हैं, जबकि जो शास्त्रीय संगीत है उसमें क्या होता है, उसमें नियम बहुत होते हैं। तो चलिए अब हम सबसे पहले पढ़ेंगे संगीत घराने, कि कौन-कौन सा व्यक्ति जो है किस घराने से संबंधित है, उस घराने का विकास किसने किया था, ठीक है। और अब जो वर्तमान में जो प्रसिद्ध हैं उस घराने से संबंधित लोग, तो वह कौन-कौन है, ठीक है। और ये जो घराने हैं इसमें कौन से संगीत के प्रकार का प्रयोग किया गया है, ठीक है। संगीत के प्रकार होते हैं, जैसे कि बहुत आपको सुनने को मिलेगा कि ध्रुपद गायन एक संगीत का प्रकार होता है, ख्याल होता है, चार बैंत होता है, तराना होता है, ठीक है, ठुमरी होता है, मांड गायकी होता है, ठीक है, कुछ हवेली संगीत जो है वह भी होते हैं। तो यही शब्द जो है कुछ आपको यहाँ पर पढ़ने को मिलने वाले हैं। बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से हम ये पढ़ लेंगे। सबसे पहले देखिए संगीत घराने, जयपुर घराना। अब देखिए इसके प्रवर्तक कौन है, मन रंग खां भूपत। तो ये घराना जो है जयपुर घराना, यहाँ पर जो शुरुआत होती है वह किससे होती है, यहाँ पर शुरुआत मन रंग खां करते हैं इसका विकास, ठीक है। अब ये कहाँ से आई है वो हम अभी पढ़ेंगे। तो मन रंग खां जयपुर घराने के प्रवर्तक हैं और इन, इनके जो शिष्य रहे होंगे वो भी क्या कहलाएंगे, जयपुर घराने के कहलाएंगे। उनके जो शिष्य रहे होंगे वो भी किससे कहलाएंगे, जयपुर घराने के कहलाएंगे, ठीक है। ऐसे ही ये जो आगे बढ़ती चली जाएगी चैन। लेकिन बीच में किसी से पूछ लिया जाए कि आप किस घराने से संबंधित हैं तो सीधा जो है कहा जाएगा कि हम तो जयपुर घराने से संबंधित हैं। तो ये चीज आप ध्यान में रखिए। इसके वंशज मोहम्मद अली कोठीवाला से यह घराना जो है वो प्रसिद्ध हुआ है। प्रवर्तक कौन है? मनरंग खां। इनका जो वास्तविक नाम था वो भूपत था और इनके जो वंशज हैं मोहम्मद अली कोठीवाला से ये घराना जो है वो प्रसिद्ध होता है। यह घराना ध्रुपद गायकों का रहा है। ध्रुपद गायक क्या संगीत के प्रकार हैं? तो जिसमें एक प्रकार आता है ध्रुपद गायन, ठीक है। तो जयपुर घराना जो है वो ध्रुपद गायन से यहाँ के जो गायक हैं उनसे संबंधित रहा है। तो ध्रुपद गायन की यदि मैं आपको बताऊं तो इसके जन्मदाता जो हैं वो ग्वालियर के शासक रहे हैं मानसिंह तोमर, वहां से माना जाता है, ठीक है। और इस गायन में, ध्रुपद गायन में यहाँ पर ब्रज भाषा के साथ राजाओं के, भगवान के जो गुणगान हैं, भगवान की जो लीलाएं हैं आदि का गायन किया जाता है। तो यहाँ पर जो राजा मानसिंह तोमर जो हैं वह ध्रुपद गायन के जन्मदाता कहे जाते हैं, ठीक है, जो कहाँ के थे? ग्वालियर के। तो ग्वालियर से आई थी यह कला। उसके बाद देखिए ध्रुपद गायन की चार मूल वाणियां हैं या चार शैलियां हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन पूछा गया है एग्जाम में कि ध्रुपद गायन की चार मूल वाणियां इनमें से नहीं है या चार मूल शैलियां इनमें से नहीं है। ध्यान में रखना है गौहर वाणी, नौहर वाणी, खंडार वाणी और डागुर वाणी, ये चारों किसकी मूल शैलियां हैं? ये ध्रुपद गायन की शैलियां हैं। और ध्रुपद गायन जो है वो संगीत का एक टाइप है, ठीक है, और इसके अंतर्गत इसकी चार शैलियां आती हैं। तो इनको मैं आपको बता देती हूँ इसके अंतर्गत, क्योंकि वो तो नहीं पूछा गया है, बस यही पूछा गया है ध्रुपद गायन की चार मूल वाणियां। तो गौहर वाणी की यदि बात करें तो इसकी जो उत्पत्ति होती है इसकी ग्वालियर से होती है। बाकी जो नौहर वाणी है और डागुर वाणी है इसकी उत्पत्ति जो है वह जयपुर से मानी गई है, ठीक है। खंडार वाणी जो है इसकी उत्पत्ति जो है वो उनियारा टोंक जो है वहां से मानी गई है। तो आप थोड़ा सा इतना ध्यान में रख लें कि गौहर वाणी जो है वह इसकी उत्पत्ति ग्वालियर से, नौहर वाणी डागुर वाणी इसकी जयपुर से और खंडार वाणी जो है इसकी उत्पत्ति उनियारा टोंक से। तो अभी थोड़ा सा आपको अटपटा लग रहा होगा, लेकिन धीरे धीरे आप ये पढ़ेंगे तो आपको ये याद हो जाएगा। तो देखिए इनकी अगर कोई ट्रिक है यदि आप सोचें तो नहीं सोच सकते, क्योंकि यहाँ आपको ये चीजें पढ़नी ही पड़ेंगी। तीन चार बार आप इनको पढ़ेंगे बहुत अच्छे से आपको याद हो जाएंगी। हालांकि मैं आपको पढ़ा रही हूँ यहाँ पर, तो यहीं पर आपको ये चीजें जो है समझ में आ जाएंगी। नेक्स्ट देखिए मेवाती घराना। मेवाती घराना जो है वो ध्रुपद और ख्याल इन दोनों का जो गायन है वो यहाँ पर प्रसिद्ध है, ठीक है। ध्रुपद गायन मैंने आपको बता दिया कि ध्रुपद गायन जिसमें ब्रज भाषा का प्रयोग किया जाता है। और दूसरा जो मैंने ख्याल की बात की, ख्याल क्या होते हैं? ख्याल वही विचार होते हैं, कल्पना होती है, कुछ सोचना होता है, वह भी यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। और ख्याल को तबले के साथ जो है वो गाया जाता है। तो मेवाती घराने में आप याद रखेंगे कि मेवाती घराने में ध्रुपद और ख्याल का गायन जो है यहाँ पर किया जाता है। इसके प्रवर्तक उस्ताद गग्गे नजीर खां थे और ये जोधपुर महाराजा जसवंत सिंह के दरबारी कवि थे। कोई नहीं पूछेगा वैसे तो कि ये किसके दरबारी कवि थे, ये पूछेगा कि मेवाती घराना के प्रवर्तक कौन है? उस्ताद गग्गे नजीर खां। और पंडित जसराज हैं, पंडित मणिराम हैं, तो इसी घराने से संबंधित रहे हैं। इसके अलावा जो है नाथूलाल थे, मोतीराम, ज्योतिराम जो है वह भी इसी घराने से संबंधित रहे हैं, ठीक है। याद रखें मेवाती घराना जिसके प्रवर्तक उस्ताद गग्गे नजीर खां रहे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो घराना है वह है डागर घराना। डागर घराना जिसके प्रवर्तक बहराम खां हैं। डागर घराने के प्रवर्तक कौन है? बहराम खां। और ये घराना जो है जयपुर घराने की तरह ध्रुपद गायक के लिए ही जाना जाता है। जयपुर के शासक सवाई राम सिंह सेकंड, इनके दरबारी गायक रहे हैं बहराम खां, ठीक है। डागर घराने के जो प्रवर्तक हैं बहराम खां, ये जयपुर के शासक सवाई राम सिंह सेकंड के दरबारी गायक रहे हैं। वहीं हमने जयपुर घराना की बात की थी तो वहां पर जो बहराम खां थे वो सवाई राम सिंह प्रथम के दरबारी गायक रहे थे। इस घराने में जियाउद्दीन खां डागर, मोइनुद्दीन, अमीनुद्दीन डागर बंधु जो हैं और अल्लावदे खां के नाम जो हैं यहाँ पर प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट देखिए रंगीला घराना। रंगीला घराना के प्रवर्तक हैं रमजान खां रंगीला। ये जोधपुर के प्रसिद्ध गायक इमाम बख्श के शिष्य थे। बस इतना याद रखें आप तो रंगीला घराना जो है इसके प्रवर्तक रमजान खां रंगीला रहे हैं, ठीक है, इतना ही आप ध्यान में रखें। नेक्स्ट देखिए बीनकार घराना। बीनकार घराना जो है जयपुर का है और इसके प्रवर्तक रज्जब अली बीनकार रहे हैं। बीनकार घराने के कौन रहे हैं प्रवर्तक? रज्जब अली बीनकार। जयपुर के शासक महाराजा राम सिंह के दरबार में ये गायक रहे थे। रज्जब अली खां तथा सादिक अली खां जो है वो प्रसिद्ध वादक भी रहे हैं। तो ये याद रखिएगा कि ये घराना जो है वो जयपुर का प्रसिद्ध है। इस घराने के जनक जो हैं रज्जब अली बीनकार, ये बीकानेर के थे और राम सिंह जो सेकंड हैं इनके दरबारी जो हैं गायक रहे हैं और विद्वान भी रहे हैं रज्जब अली बीनकार।
नेक्स्ट देखें, सैनिया घराना। सैनिया घराना और यह भी जयपुर का प्रसिद्ध है। इसके प्रवर्तक तानसेन के पुत्र सूरत सेन थे। तो तानसेन जो थे, वह ध्रुपद गायन के लिए जाने जाते हैं और हमें पता है कि जो गौहर वाणी जो है, शैली जो है, उसकी उत्पत्ति ग्वालियर से हुई थी तो उसके जनक भी तानसेन ही थे। तो तानसेन के पुत्र हैं सूरत सेन। ये सैनिया घराना से संबंधित हैं, ठीक है, इसके प्रवर्तक माने जाते हैं। अमृत सेन, नियामत सेन, कायम सेन, रहीम सेन आदि प्रमुख वादक हुए हैं सैनिया घराना के। और सैनिया घराना जो है, सितार संगीत के लिए भी जाना जाता है। इस घराने के वादक गौहरवाणी तथा खंडारवाणी में महारत हासिल किए हुए थे, ठीक है। गौहरवाणी का मैंने आपको बता दिया है, ध्रुपद गायन की एक शैली है और इसकी उत्पत्ति ग्वालियर से हुई थी, जनक जो है वो तानसेन है। तो तानसेन का ही जो पुत्र है सूरत सेन, वह सेनिया घराना के प्रवर्तक रहे हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को रिवाइज करवा देती हूँ, यहीं पर आप थोड़ा सा ध्यान में रखें, याद कर लें। देखिए हमने संगीत घराने पढ़े, संगीत घराने जिसमें हमने राजस्थान में जयपुर घराना, मेवाती घराना, डागर घराना, रंगीला घराना, बीनकार घराना और सैनिया घराना, ठीक है, इन घरानों की हमने बात की। जयपुर घराना और डागर घराना, ये दोनों जो घराने हैं ये ध्रुपद गायकी जो है उसके लिए जाने जाते हैं। जयपुर घराना जो है जिसके प्रवर्तक मनरंग खां हैं, डागर घराना के बहराम खां हैं। तो ये आपको याद हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि ध्रुपद गायन जो है जयपुर घराने के अंतर्गत ध्रुपद गायन में चार जो हैं वो हमने शैलियां पढ़ी, गौहरवाणी, खंडारवाणी, नौहरवाणी और डागुरवाणी। गौहरवाणी हमने देखा ग्वालियर से संबंधित है, नौहरवाणी, डागुरवाणी ये किससे संबंधित है? ये जयपुर से। और खंडारवाणी भी राजस्थान में टोंक जिले से संबंधित है। फिर हमने डागर घराने में क्या पढ़ा? डागर घराने में हमने पढ़ा कि जो बहराम खां इसके प्रवर्तक थे डागर घराने के, तो किसके दरबारी गायक थे? सवाई राम सिंह के दरबारी गायक थे, ठीक है। और उसमें हमने कुछ डागर बंधुओं के नाम पढ़े, जियाउद्दीन खां डागर, मोइनुद्दीन, अमीनुद्दीन डागर, ठीक है। तो इनके नाम भी आप याद रखें। पूछा जा सकता है एग्जाम में कि ऐसे क्वेश्चन बन जाएगा कि अल्लाह वदे खां, जियाउद्दीन खां डागर, मोइनुद्दीन, अमीनुद्दीन डागर ये किस घराने से संबंधित हैं? तो फटाफट आप बताएंगे डागर घराने से संबंधित हैं।
फिर हमने मेवाती घराना जो है उसकी बात की, तो मेवाती घराना जिसके प्रवर्तक उस्ताद घग्गे नजीर खां रहे हैं, ठीक है, याद रखिएगा जोधपुर के। नेक्स्ट हमने पढ़ा था रंगीला घराना, तो जिसके प्रवर्तक जो हैं रमजान खां रंगीला रहे हैं, ये भी जोधपुर के ही थे। फिर हमने बीनकार घराना पढ़ा जिसके प्रवर्तक रज्जब अली बीनकार रहे हैं। जयपुर में बीनकार घराना जो है वो जयपुर का प्रसिद्ध है, तो वहां हमने नाम पढ़े थे रज्जब अली खां, सादिक अली खां। यहाँ पर देखिए आपको मुस्लिम नाम जो है वही सुनने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो लास्ट हमने सेनिया घराना पढ़ा था जिसके प्रवर्तक जो हैं वो जो तानसेन थे ग्वालियर के, उनके जो पुत्र हैं सूरत सेन, वो माने जाते हैं इसका विकास करने वाले। तो यहाँ हमने सेन जो हैं प्रमुख वादक जो हैं वह देखे जिन्होंने संगीत को आगे बढ़ाया, अमृत सेन, नियामत सेन, कायम सेन, रहीम सेन। एक बात और ध्यान में रखना है, ठीक है, ये मैंने आपको थोड़ा रिवाइज करवा दिया है, थोड़ा तो आपको यहाँ पर समझ में आया होगा, याद भी हुआ होगा। अब देखिए, हालांकि क्वेश्चन जो है कभी कभार एग्जामिनर जो है वो जानबूझकर ऐसा करेगा कि आप लोग इसका सही आंसर ना दे पाओ। कैसे? मान लीजिए डागर घराने के जो प्रसिद्ध कलाकार हैं वह पूछा जाए या डागर घराने से संबंधित नहीं है, वहां आपको जियाउद्दीन खां डागर, मोइनुद्दीन अमीनुद्दीन डागर, ठीक है, दे दिया जाए। आप डागर शब्द से पहचानोगे कि डागर घराने से संबंधित है। ऐसा नहीं करना है, क्योंकि एग्जामिनर जो है वह डागर वर्ड तो वो देगा ही नहीं। क्या देगा? जियाउद्दीन खां, मोइनुद्दीन अमीनुद्दीन खां, अल्लावदे खां। अब आप बताइए कि इनमें से कौन सा डागर घराने से संबंधित नहीं है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा तो आपको पूरा नाम याद रखना है, आधा नाम जो है वो याद नहीं रखना है, ठीक है। जैसे हमने सेनिया घराना जो है जिसमें हमने देखा कि सेन जो है, जो उनका टाइटल जो है वह ज्यादा आ रहा है, अमृत सेन, नियामत सेन, कयामत सेन, ठीक है, रहीम सेन, ये सभी आ रहे हैं। पूरा नाम याद रखें। यहाँ पर देखिए वैसे भी मैंने आपको टू द पॉइंट जो है वो बातें लिखी हैं जो कि आपके एग्जाम में आ सकती है। कोई भी एक टॉपिक ले लीजिए, मान लीजिए रंगीला घराना ही ले लो आप, तो उसके ऊपर भी आपको पूरा चैप्टर मिल जाएगा। लेकिन आप लोग उस चैप्टर को पढ़ोगे, ठीक है, आप और भी चीजें जो है वह भूल जाओगे। इतना पढ़िए जो कि आपके एग्जाम के लिए सफिशिएंट है, ज्यादा पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। एक टॉपिक लेंगे, बहुत सारी बुकें देखेंगे तो वहां पर आपको अलग-अलग चीजें जो है वो मिलेंगी। ये घबरा जाएंगे आप, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं। क्योंकि कुछ बच्चे क्या होते हैं, ये कोर्स जो है जैसे ही पूरा हो जाएगा उसके बाद जो है एक्स्ट्रा बुक जो है और भी लेकर आएँगे कि हमें जो है और भी पढ़ना चाहिए, क्या पता हमारे एग्जाम में और आ जाए। इसका तो कोई अंत नहीं है। राजस्थान का art and culture की आप कितनी भी बुक लेकर आओ, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा आप पढ़ते भी चले जाओ, इसका कोई अंत नहीं है। बाकी सब्जेक्ट जो है उनके ऊपर ध्यान कौन देगा? यही चीज जो है, यही जो है गलती कर देता है बच्चा। एक बच्चा वो होता है जो कि कम टाइम में ज्यादा पढ़ लेता है, एक बच्चा वो होता है जो पूरे दिन जो है पढ़ने में ही लगा देता है, ठीक है, और कहते हैं कि उसने तो ग्यारह-ग्यारह घंटे जो है वो पढ़ाई की। पढ़ाई जो है उसके लिए भी एक टेक्निक होती है, जरूरी नहीं है ग्यारह घंटे आप बुक लेकर ही बैठे रहोगे और तभी माना जाएगा कि आप लोग जो है वही तैयारी कर रहे हो। कुछ बच्चे चार घंटे पढ़कर भी, डेली चार घंटे पढ़कर भी सिलेक्शन लेते हैं। उसकी वजह क्या है? वो उतना ही पढ़ते हैं जितना उनके एग्जाम में आने वाला है। फालतू हम क्यों पढ़ें, ठीक है, क्योंकि इसका अंत तो नहीं है। एग्जाम में एक दो क्वेश्चन जो है वो आपको ऐसे मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट मिलेंगे जो कि आपने नहीं पढ़े होंगे, ठीक है, क्योंकि एग्जामिनर जो है वही ये, वो यही देखता है कि कौन सा क्वेश्चन ऐसा है जिसको कोई ना कर पाए। तो इस चीज की टेंशन नहीं लेनी है। राजस्थान का art and culture पढ़ोगे तो आप जो है जितना मैटर आपको मिल रहा है इतना ही काफी है, इससे ज्यादा पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है। बाकी सब्जेक्ट जो हैं वो भी आपको करने होंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए लोकगीत का वर्गीकरण। लोकगीत कितने प्रकार के होते हैं? तो यहाँ मैंने आपको बताया था कि राजस्थान के लोक संगीत या लोकगीत को हम तीन भागों में बांटते हैं। पहले वो जो कि जन सामान्य के गीत होते हैं, विभिन्न अवसरों पर गाए जाते हैं। दूसरे वो होते हैं जो कि राजा महाराजा या जागीरदार उनकी प्रशंसा में गाए जाते हैं, जिनको अब व्यवसायिक रूप जो है वह भी दिया गया है। तीसरे वो गीत होते हैं जो कि क्षेत्रीय प्रभाव से प्रभावित होते हैं। तो यहाँ हम नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे करेंगे, क्योंकि लोकगीत जो है वह आप लोगों को बहुत सारे मिलेंगे और आप लोगों ने विभिन्न अवसरों पर जो है वह सुने भी हैं। अब उनको क्या कहा जाता है, ये शब्द जो है वो आप यहाँ याद करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.